तो देखो प्यारे बच्चे, इस वाले क्वेश्चन को देखो, एक ट्रांस एक transformer है जिसकी efficiency 90% है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि उस transformer की efficiency 90% है यहाँ पे। एंड ये जो डेटा है वर्किंग ऑन दिस डेटा, ये जो डेटा है वो इनपुट का डेटा है, ठीक है ना। अब द करंट इन सेकेंडरी, मतलब आउटपुट वाली जो सेकेंडरी वाली सर्किट है उसमें सिक्स एम्पेयर करंट है, तो voltage across the secondary coil and the current in primary coil, ये सारा हमें कैलकुलेशन करना है। बात आ गई समझ में। सबसे पहले अगर मैं एक transformer बना लेता हूँ, ऐसे कोई एक transformer अपना सिंपल बना लेता हूँ, वेरी सिंपल। तो ये जो चीज़ है वो इनपुट है और यहाँ से एक सोर्स लगा हुआ है और ये जो चीज़ है वो अपना आउटपुट है और यहाँ पे कोई अपना रेजिस्टेंस सोर्स लगा देता हूँ। तो ये जो है इनपुट, इनपुट साइड है और ये प्राइमरी कहा जाता है, प्राइमरी, और ये जो है आउटपुट साइड है, ठीक ना। और ये मैं इसको सेकेंडरी नाम दे देता हूँ, ठीक है ना। और इसको इधर का सफिक्स मैं वन से डिनोट करता हूँ, इधर से मैं टू का डिनोट करता हूँ, ठीक है ना। अब जो इनपुट है ये जो लगाए वो दो सौ बोस, दो सौ बीस वोल्ट यहाँ से वोल्ट वी वन लगाए हो इनपुट वोल्टेज, और जो इनपुट पावर है वो थ्री किलो वाट यहाँ से दिया हुआ है, ठीक है। अब करंट इन सेकेंडरी, जो सेकेंडरी कॉयल है इसमें, इसमें जो करंट फ्लो हो रहा है, मान लो ऐसे फ्लो हो रहा है, तो इसमें जो करंट है टू में, टू वाली सर्किट वो सिक्स एम्पियर में लगा देता हूँ यहाँ पे। तो कहता है करंट इन प्राइमरी कॉयल, ठीक ना। तो मतलब इसमें करंट आई वन की वैल्यू हमें सबसे पहले निकालनी है। तो करंट इन प्राइमरी कॉयल और bolt voltage across the secondary coil, और यहाँ से वोल्टेज वी टू की वैल्यू निकालनी है। सबसे पहले मैं वी टू यहाँ से अगर मैं निकालूँ, यहाँ से कैलकुलेट करूँ वी टू की वैल्यू, तो सबसे पहले जो पावर आउटपुट है, ट्रांसफर efficiency कितना है 90%, मतलब जो ईटा है that is 90% of power input, मतलब वन का, और ये जो है ये पावर आउटपुट है, तो पावर जो आउटपुट है तो 90 अपान हंड्रेड of power input, power input कितना है थ्री किलो, मतलब वन थाउजेंड यहाँ से, ठीक है। तो दो जीरो से यहाँ से दो जीरो तो यही ख़त्म हो गया, और यहाँ से आ गया ट्वेंटी सेवन, यहाँ से ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी सेवन यहाँ से वाट, लेकिन यहाँ से 2.7 किलो वाट भी इसको मैं लिख सकता हूँ क्योंकि जो पावर है वो किलो वाट में ही दिया हुआ है। तो ये this is the power of secondary. अब uh, यहाँ से वोल्टेज ऑफ सेकेंडरी रखना है तो अब uh, यहाँ से तुम देखोगे तो जो पावर आउटपुट है उसको मैं लिख सकता हूँ करंट आई टू और वोल्टेज आई टू। तो यहाँ से वोल्टेज वी टू की जो वैल्यू है वो पावर, यहाँ से पावर आउटपुट और यहाँ से आई टू में डिवाइड कर दो तो पावर आउटपुट कितना है, तो यहाँ से 2.7 किलो मतलब 1000 और डिवाइडेड बाई करंट यहाँ से कितना था 6 एम्पियर था। तो यहाँ से 6 एम्पियर मतलब तुम यहाँ से डिवाइड करोगे तो यहाँ से 3 और यहाँ से नाइन पॉइंट नाइन और ये एक पॉइंट इससे ख़त्म हो गया और 3 से ये 2 दैट इज़ यहाँ से 50 टाइम्स कट गया और नौ पचे पैंतालीस यहाँ से इतना जो वोल्ट है वो वोल्टेज आ जाएगा 450 वोल्टेज आउटपुट पावर हो गया। मतलब ये हुआ कि ये सही नहीं है, ये सही नहीं है, या तो ये सही है या तो ये सही है, ठीक ना, या तो ये सही है या तो ये सही है। इसके लिए मुझे करंट इन प्राइमरी मतलब आई वन की वैल्यू भी मुझे निकालनी पड़ेगी। तो चलो मैं आई वन निकाल लेता हूँ प्यारे बच्चों। आई वन यहाँ से निकालने के लिए बहुत आसान है, आई पावर दिया हुआ है तो पावर का ही मैं यूज कर लेता हूँ। तो क्यों ना मैं पावर का फार्मूला आई वन वी वन लगा दूँ, वहाँ से डायरेक्ट दिखने लगेगा। तो यहाँ से मैं, यहाँ से मैं, हाँ मैं नीचे यहाँ कर लूँ, ठीक है ना। तो यहाँ से पावर वन जो होता है करंट आई वन और वोल्टेज वी वन के बराबर है। करंट इन प्राइमरी जो आई वन है पावर पी वन और डिवाइडेड वोल्टेज वी वन, तो पावर पी वन की वैल्यू यहाँ से दिया हुआ है थ्री किलो, थ्री किलो मतलब थ्री और वोल्टेज यहाँ से टू हंड्रेड यहाँ से दिया हुआ है, तो ये दो जीरो से ये दो जीरो ख़त्म हो गया और यहाँ से ये फाइव टाइम्स कट गया, तो ये आ जाएगा fifteen ampere that is the current, मतलब fifteen ampere that is current, मतलब ये ऑप्शन गलत है, that is correct, correct option is B, ठीक है ना। Thank you.